हेलो दोस्तों, Rahul's world के और एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Betta fish के ब्रीडिंग के बारे में। ये मेरा पहला hindi में वीडियो है और मैं एक बंगाली हूँ, तो मेरा थोड़ा hindi का एक्सेंट थोड़ा अलग हो सक-, थोड़ा अलग हो सकता है, तो वो इसलिए, अ, ये मेरा पहला बा-, वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Betta fish के बारे में जो आपको पहले जानना होगा, ये बहुत ही एग्रेसिव फिश होता है और ये बहुत ही, अ, एग्रेसिव होने के साथ साथ ये बहुत ही खूबसूरत फिश भी होता है। तो इसका ब्रीडिंग करना बहुत ही आसान है। आप घर में इसको कुछ प्रिकॉशन लेकर इसका ब्रीडिंग आप जो है वो कर सकते हैं। तो कैसे ब्रीडिंग करना है और कैसे नहीं करना है वो हम देखेंगे आगे। तो चलिए आगे जाते हैं। तो Betta fish के ब्रीडिंग के लिए आपको एक हेल्दी पेयर की जरूरत पड़ेगा। तो ये हेल्दी पेयर आप कैसे कलेक्ट कर सकते हैं और कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एक हेल्दी पेयर है। तो इसके लिए आपको वो जो पेयर है मेल एंड फीमेल का, उसका जो मूवमेंट होता है ना, वो मूवमेंट आपको देखना पड़ेगा बहुत ही ध्यान से। उसका जो, अ, मूवमेंट, उसका जो बिहेवियर है, उसको आप देख के ये समझ जाएंगे खुद बे खुद कि ये, ये पेयर, अ, हेल्दी है या नहीं। ये आपको ऐसे ही मालूम पड़ जाएगा। तो वो एक हेल्दी पेयर आपको कलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद, उसके बाद वो पेयर को आप, आपको लेकर आना है आपके घर पे। Then आपको, अ, प्रिपेयर करना है आपके जो ब्रीडिंग सेटअप है वो। तो ये ब्रीडिंग सेटअप को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं आप? तो एक ब्रीडिंग सेटअप को आप, अ, आप जो ये इसका ब्रीडिंग सेटअप है वो बहुत ही आसान से आप आसान तरीके से आप उसको प्रिपेयर कर सकते हैं। एक आपको एक, अ, अगर आपके घर में कोई ब-, बड़ा सा टब है और ऐसा कुछ कंटेनर है जिसमें आप, जिसमें पानी, पानी रह, पानी रहेगा, ठीक है, तो ऐसे एक कंटेनर वो और आप डायरेक्ट एक्वेरियम में इसका ब्रीडिंग कर सकते हैं। तो आप एक, अ, मैं, अ, मैं ये पकड़ के चल, चल रहा हूँ कि आप एक एक्वेरियम में इसका ब्रीडिंग कर, करते हैं, आई मीन कराएंगे। तो एक एक्वेरियम लीजिए, वो एक्वेरियम दो फीट का होगा तो दो फीट डेढ़ फीट होगा तो अच्छा रहेगा, ठीक है। उसमें आपको पानी देना पड़ेगा six to seven inch height, six to seven inch height लेकर उसको आपको पानी देना पड़ेगा। और वो पानी का हाइट जो है उसको ज्यादा नहीं देना है आपको, six to seven inch, okay. Then, then आपको मेल एंड फीमेल को इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। वो उसको, उसके पानी में आपको कुछ केमिकल्स ऐड करना पड़ेगा। एक है सोडियम बाइकार्बोनेट और दो जो है वो है रॉक सॉल्ट, ठीक है। और एक आपको अगर अमोन लीफ, अमोन लीफ मिले तो एक अमोन लीफ के पत्ते वहां पर आपको देना पड़ेगा। तो ये हो गया कंप्लीट। इसके बाद, इसके बाद आपको जो एक दिन वो सेटअप को ऐसे ही छोड़ के रखना है। उसके बाद एक दिन के बाद आप अपने मेल बेटा को वहां पर छोड़ देंगे। कुछ दिन, कुछ एक, एक दो, एक दो घंटे बाद फीमेल को वहां पर रखना है। तो फीमेल को इंट्रोड्यूस करना है मेल से, तो कैसे करेंगे? एक अलग से एक एक कंटेनर लीजिए, एक ग्लास कंटेनर लीजिए और ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक कंटेनर लीजिए, जो आपके आपके पास है अवेलेबल वो लीजिए, ठीक है। तो जो आपके पास है एनीथिंग यू कैन use, तो वो जो है उसको आपके वो ट्रांसपेरेंट जो कंटेनर होगा उसके अंदर फीमेल रहेगा और फीमेल रहेगा और मेल तो एक्वेरियम में ऑलरेडी वो ऐसे ही फ्रीली स्विम करेगा। जब भी आप फीमेल को इंट्रोड्यूस कराएंगे तो मेल उसके आजू बाजू घूमेंगे और वो उसका जो पंख है वो फैला के बहुत ही अग्रेसिवली डांस फांस ये सब करेगा, ठीक है। इस इस तरह आपको दो तो तीन घंटे रखना है ऐसे ही। उसके बाद वो पेयर फॉर्म मोस्टली कट जाए कट जाता है, ठीक है। तो आप उसके बाद फीमेल को उस टैंक में आजाद कर देंगे। जब फीमेल को आजाद कर देंगे तब वो टाइम जो है ना उसको बहुत ही वाइटल होता है। तो उस टाइम आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि आपके फीमेल, आपके मेल जो है, बेटा बेटा मेल जो है वो आपके फीमेल को अटैक तो नहीं कर रहा है। अगर अटैक कर रहा है तो फिर से फिर से उसको आप सेपरेट आइसोलेट कर देना है। मगर मतलब वो पहले जैसा था फीमेल वो वैसे ही उसको अब फिर से वहां पर रख देना है, बस हो गया। ऐसे करते करते ऐसे दो एक बार करते ही करने के बाद वो पेयर फॉर्म हो जाता है। ऐसा कोई बात नहीं है पहले बार में ही हो जाता है। अगर नहीं हुआ तो मैं इसको रिपीट करने कहूंगा, तो फीमेल वो जो है पेयर फॉर्म हो जाएगा। नाउ एक थर्मोकॉल, एक थर्मोकॉल को आपको आप यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो थर्मोकॉल कैसा होगा, तो एक ऐसे आपको जैसे पॉसिबल होता है ऐसे एक थर्मोकॉल दीजिए और आपके पास ड्राई अमोन लीव है तो उसको पानी के ऊपर दे दीजिए, वो पानी के ऊपर तैरता रहेगा। तो उसके उसके नीचे जो मेल है वो बबल नेस्ट बनाएगा। तो वो बबल नेस्ट एक्चुअली वो बबल नेस्ट में ही वो जो मेल फीमेल है वो फीमेल वो बबल नेस्ट में अंडा देगा, अंडा ले करेगा। तो उसके बाद ये जब पेयर फॉर्म हो जाएगा, आप उसको कुछ खाना देना है, तो आप इस इस वक्त आप उसको लाइव फूड दे सकते हैं। तो लाइव फूड में आप उसको मॉस्किटो लार्वा दीजिए। तो मॉस्किटो लार्वा इस, इस स्टेज में बहुत ही अच्छा रहता है। और जो फीमेल और मेल में जो ये पहले मुझे कह देना चाहिए था, तो जो मेल और फीमेल आप पहले से कहा कहीं से खरीद के ले रहा ले आ रहे हैं घर पे, उस टाइम उसको मिनिमम तीन दिन तक आपको आइसोलेट रख के उसको अच्छा खाना देना पड़ेगा। अच्छा खाना के मतलब मतलब है हाईली प्रोटीन रिच फूड आपको उसको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो ये कंप्लीट होता है। उसके बाद उसके बाद जब फीमेल और मेल इंट्रोड्यूस हो, हो गया, वो जब अब मेल जो है मेल Betta फिश है वो बबल नेस्ट बनाना शुरू कर दिया, ये सब हो गया। उसके बाद मेल एंड फीमेल जब अंडा अंडा जो है वो ले करना शुरू कर देगा। तो ये कैसे होता है, जो मेल है वो फीमेल के एब्डोमेन में एक, एक प्रेशर क्रिएट करता है। तो ऐसे क्या होता है, जो प्रेशर क्रिएट कर से करने से जो अंडा है वो पेट से निकल आता है और मेल वो अंडा को मुंह में लेकर उस बबल नेस्ट पर उसको ट्रांसफर करता है। वो ऐसे ही वो एक से दो दिन तक पूरा अंडा देना, देने का जो प्रोसेस है वो खत्म हो जाएगा। एक से दो दिन मिनिमम लगता है, ठीक है। तो जब अंडा देने का प्रोसेस कंप्लीटली खत्म हो जाए तो आप कैसे ये, ये जान सको जे के अंडा के अंडा देने का जो प्रोसेस है वो खत्म हो गया। तो आप इसको देख सकते हैं कि जब देख आप जो मेल, मेल Betta fish है, अंडा देना जब फीमेल का अंडा जब खत्म हो, हो गया देना, तो जब मेल Betta fish है तब वो उस फीमेल को चेस करने लगेगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि अंडा देना खत्म, आप फीमेल को सेपरेट कर दीजिए। दो, दो दिन या तीन दिन के बाद जो बेबी बेबी फ्राई है वो हैच करना है, हैच करने शुरू कर देगा। तो वो जो बेबी फ्राई है वो जब फ्रीली स्विम करना शुरू कर देगा तब से आपको इन्फोसोरिया, इन्फोसोरिया खाना देना पड़ेगा। ये इन्फोसोरिया आपको कहाँ मिलेगा? इन्फोसोरिया आप जो तालाब होते हैं वो जिस तालाब के पानी का कलर ग्रीन, ग्रीन हो जाता है, ठीक है, वो, वो पानी आपको कलेक्ट करके लेना है। कलेक्ट करके उसको किसी, किसी से अच्छी से छांक के उसको ले, ले आना है, ठीक है। और वो पानी उसको आपको तीन से चार दिन तक आपको देना है। उससे ये हाईली प्रोटीन कंटेनिंग जो फूड है वो इससे मिलता रहेगा, ठीक है। न्यूट्रिशन माने प्रॉपर न्यूट्रिशन इससे आपको मिलता रहेगा। और इसके बाद आप डाफनिया या फिर ये एक का, एक का जो येलो पार्ट होता है ना, वो यॉक होता है ना, उसको आपको ड्राई करके उसको पाउडर फॉर्म करके आप जो बच्चा है वो बच्चों को दे, दे सकते हैं, वो खा, वो खा लेगा, ठीक है। वो ये सब कर सकते हैं। और जो बच्चे का, बच्चे का आप टैंक कुछ दिन बाद वो जो बच, वो जो फ्राई है उस फ्राई को आपको एक बड़ा सा टैंक में उसको रखना पड़ेगा। अगर आप ये नहीं कर सकते हैं तो आपका फ्राई का जो बचने का चांस है वो बहुत ही कम हो सकता है। तो आपको एक बड़ा टैंक, टैंक में या फिर आपको आपके पास अगर बड़ा सा सीमेंट का टैंक हो तो भी अच्छा रहेगा, ठीक है, उसमें आपको इसको ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो ऐसे ही जो फूड है वो आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा, दिन में दो, टू टू थ्री और one to two time, okay, that's all. और ऐसे ही करते करते एक दो सप्ताहों में जो एक दो वीक में जब होगा तो उसमें जो फ्राई होगा वो अच्छे से ग्रो करने लगेगा और उसका कलर वो सब आने लगेगा। तो दैट्स ऑल। तो आज यही तक। अगर ये वीडियो, ये मेरा पहला हिंदी में वीडियो है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, पसंद आए तो इसको एक लाइक कर देना। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर देना। और मेरा जो बंगाली वीडियो है वो भी देख लेना, वो ही वहाँ पर मैं और भी अच्छे अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ हूँ, तो वो उसको देख सकते हो आप।
मेरा हिंदी थोड़ा फ्लुएंट अभी तक नहीं है, बात नहीं कर सकता, मैंने मतलब मैं बात ज़्यादा बात नहीं करता हिंदी में, तो इस-, इसलिए इतना फ्लुएंट नहीं है। तो हो जाएगा प्रैक्टिस करने के बाद, मैं प्रैक्टिस भी नहीं करता हूँ, व्हाट एवर। तो this is my first video and I hope जो इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो में वो आपको अच्छा लगा। तो चलिए बाद में मिलते हैं, गुड बाय।